दोस्तों ऐसी बहुत कम ही मूवीज और सिरीज बनती हैं जो पूरी तरह से बना उटी होती हैं लेकिन उसे इस तरह से हमारे सामने प्रेजेंट किया जाता है कि हमें उसे सच मानने पर पूरी तरह से मजबूर होना पड़ता है और आज हम जिस सिरीज के बारे में बात करने जा रहे हैं वो इस बात को पूरी तरह से जस्टिफाई करती है The Queen's Gambit ये Netflix की मिनी सिरीज है जो 1983 में आई इसी नाम की नाविल पर बेस्ड है जिसे Walter Tewies ने लिखा है और इस सिरीज को Scott Frank ने लिखा और डारेट किया है कहानी में हम देखते हैं एक एकसिडेंट में सही सलामत बच जाने के बाद बेथारवन अनाथ हो जाती है जिसके कारण उसे एक अनाथाले में भेज दिया जाता है वहाँ पर वो एक सफाई कर्मचारी मिस्टर शाइबल को चेस खेलते हुए देखकर सीखना शुरू कर देती है और उसका इंट्रेस्ट उसमें धीरे धीरे बढ़ने लगता है कई मैचों में हारने के बाद मिस्टर शाइबल को यह यकीन हो जाता है कि वो कोई मामूली लड़की नहीं है जिसके बाद वो से आगे बढ़ने के लिए रिकमेंड करते हैं बस यही से उसके पूरी जिंदगी बदल जाती है डिस्ट्रिक्ट, कम्यूनिटी, स्टेट और नेशनल लेवल पर सबको हराने के बाद वो किस तरह से दूसरे देश में जाकर इंटरनेशनल लेवल पर पहुंसती है यही इस सीरीज में दिखाया गया है इस पूरे सीक्वेंस में वो कितना स्ट्रगल करती है, कौन-कौन सी परिशानियों को जहलते हुए आगे बढ़ती है, इन समी चीजों को बहुत ही बारी किसे इंट्रडूस करवाए गया है अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो पाएंगे इसकी कहानी बहुत ही सिम्पल है, जैसे गाये पर लिखा गया निबंद, एक लड़गी है, उसे चेस खेलना पसंद है, खेल-खेल में वो उसी को अपना गोल बनाती है, और जीत कर वर्ल्ड चैंपियन बनती है क्वेंस गेंबिट दरसल एक बहुत पुरानी पॉपुलर चेस ओपनिंग है, जिसका अटैक बहुत तगड़ा होता है, इसमें प्यादे को सेक्रिफाइस करना पड़ता है, ताकि पूरे चेस बोर्ड पर कंट्रोल पाया जा सके जब इंसान सफल होने लगता है और अपने तैक ये मुकाम पर पहुँच जाता है, तो फिर उसका अपने दिवाग पर कंट्रोल नहीं रहता है, उस वक्त वो उन सारी फालतू चीजों या यूं कहा जाए गलत लट लग जाती है, जो उसे नीचे गिर्याने में पूरी तरस से जिम्मेदार होती है, और इस बात को इस सीरीज में बहुत ही खुपसूरती से प्रेजेंट किया गया है, परफामेंस की बात करें, तो बेथार्मन का रोल प्ले करने वाली अन्या टेलर जोई ने बहुत ही बहतरीन एक्टिंग की है, उन्होंने अपने कैरेक्टर में जा से प्रेजेंट किया जाए कि आप उसे सच मानने पर मजबूर हो जाएं, इस पूरी सीरीज में कहीं कोई कमी नहीं नजराती है, एडिटिंग, सिनेमेटोग्राफी, डिरेक्शन, स्क्रीन प्ले, सब कुछ टॉप नौच है, जिसकी वज़ा से इसे देखते वक्त आपको ब प्रेंड मास्टर की मदद ली गई है, गेम के दोरान कोई VFX का यूज नहीं किया गया है, सारे चेस के सेट्स असली हैं और उसे खुद एक्टर्स नहीं खेला है, कोई भी स्टन डबल का यूज नहीं किया गया है, इवेन इस सीरीज की कहानी 1960 के दशक की है, लिकिन रियाल प्रेंड मन बार बार उपर सीलिंग की ओर देकर चेस खेलती है, एक्ट्यूली ये कोई बड़ी बात नहीं है, आम तोर पर चेस प्लेयर्स ऐसा ही करते हैं, इसकी पॉपुलरिटी का अंदाजा आप इसी से लगा लीजिए, कि रिलीज होते ही ये 2020 की सबसे ज्यादा देख चाहिए, कितना आपको सेक्रिफाइस करना पड़ेगा, इन सभी चीजों से डीपली इंट्रोड्यूस करवाए गया है, इन फेक्ट अगर आपको चेस सीखना है, या उसमें अपना इंटरेस्ट बढाना है, तो भाई इस सीरीज को बिलकुल भी मिस मत करना, तो अगर आपन इस मास्टर पीस सीरीज को देख लिया है, तो उसका एक्सपिरियेंस हमसे कॉमेंट बाक्स में जरूर शेयर करिएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक, कॉमेंट, शेयर एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, जह पंदे मातरम